Good evening to all of you. इस वक्त पूरे भारत में एसएससी एग्जामिनेशन बिल्कुल टू द पॉइंट अपना काम कर रहा है। साथियों, उसी कड़ी में जैसा उन्होंने कैलेंडर जारी किया था, उन्होंने कहा था 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के दिन हम जैसे शिक्षकों को एक बहुत बड़ा गिफ्ट देंगे, और ये गिफ्ट जो है केवल नौकरी के फॉर्म में ही नहीं है। मैं थोड़ा से बता दूँ SSC-GD का जो सिस्टम है वो क्या है। आप जानते होंगे आमतौर पे ये होता है कि हमको नौकरी मिल गई, लेकिन सच्चाई क्या है, भारत में खास तौर से जब इसको देखेंगे आप लोग सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में, तो जीएस पेपर 3 में आप पढ़ेंगे एक बहुत बड़ा पार्ट होता है इंटरनल सिक्योरिटी का। And this internal security is governed under ministry of home affair by the system of CAPF। अब यहां आपको जानना जरूरी यह है कि सीएपीएफ क्या है। तो ये होता है सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस, है ना। अर्थात इसको हिंदी में बोलते हैं क्या बताओ, केंद्रीय सशस्त्र बल, है ना। तो जो ये सी ए पी एफ होता है, इसी सी एफ, सी ए पी एफ के लिए इंटरनल सिक्योरिटी पर्पस के लिए भारत सरकार या आपका जो एसएससी का आयोग है, ये विभिन्न प्रकार की जो है वैकेंसीज कंडक्ट कराता है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है वो सीआरपीएफ का होता है, उसके बाद आप जानते होंगे बीएसएफ का होता है, इसके अलावा बताओ क्या सीआईएसएफ का होता है, है ना, बीएसएफ का होता है, एसएसबी का होता है, और एक नई वैकेंसी है एनसीबी, ये आप जानते होंगे नारकोटिक्स के लिए होता है, जो आपके जो है निषेध होता है नारकोटिक्स वालों को, उनके लिए होता है। और एक और बात जान लीजिए आप लोग, ये जो SSC-GD की वैकेंसी है, ये SSC-GD वैकेंसी लगातार जो है टच में है, लगातार हो रही है और पर्याप्त मात्रा में इसमें समय दिया गया है, पर्याप्त मात्रा में इसमें समय दिया गया है। अभी सितंबर लगा हुआ है, एग्जाम जाके अगले साल फरवरी में आसपास होने वाला है। That means you have sufficient time. Number of questions भी कम होते हैं, हिंदी का और इंग्लिश का चॉइस होता है। तो आप जो है भारत की इंटरनल सिक्योरिटी के बहुत बड़े पहरेदार हैं, हम लोग आपको सल्यूट करते हैं जो इस पे जा रहे हैं। और आप देखिएगा, अभी दिखाऊंगा पूरा डिटेल, 73 पन्ने का पूरा नोटिफिकेशन है। इसमें आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहली चीज क्या है देखिए, बहुत सिंपल, बताइए क्या 5 सितंबर को जैसा कहा था बिल्कुल 5 सितंबर को ही देखो एज एक्सपेक्टेड, ये देखिएगा 5 सितंबर को ही देखिए ये इन्होंने अपनी वैकेंसी को दे दिया। ये जो है एप्लीकेशन फॉर्म भरने का टाइम 14 अक्टूबर लास्ट डेट होगी इसके बाद, है ना, खूब पर्याप्त मात्रा में समय है साथियों। और उसके बाद 14 अक्टूबर के 11 बजे तक पेमेंट के बारे में है, और जो है आप जो है ऑनलाइन फीस पेमेंट 15 अक्टूबर तक कर सकते हैं, ये सब आप जानते हैं। 5/11/2024 से 7/11/24 तक क्या है बताइए, ये एप्लीकेशन फॉर्म में कोई करेक्शन करना है, मान लीजिए कोई मिस्टेक हो जाती है, अमूमन फॉर्म भरने में हो जाती है, तो उसकी भी व्यवस्था कितना सिस्टमेटिक हो रहा है देखिए, कहीं ना कहीं। और tentative schedule of computer based examination, पहली बात तो आप जानते हैं सीबी, सीबीई अर्थात कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन कब है, जनवरी फरवरी 2025 में है।
पर्याप्त मात्रा में समय साथियों, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी। भाई साहब, आपके SSC-GD का जो कोर्स होता है, 80 सवाल आते हैं, 20 सवाल मैथ के आते हैं। हम लोगों के यहाँ तो मुझे लगता है तीन महीने ही पर्याप्त हैं इस एग्जामिनेशन के लिए। तो आइए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। इसमें बहुत सी बातें इंपॉर्टेंट भी हैं, देखिएगा गौर से। तो जरा देखिए, इसमें सबसे जो ज़रूरी पहलू है मैं उस पर आ जाऊं। यहाँ देखिए SSC-GD में पहली बात तो क्या बताइए, सबसे पहली बात यह है कि पे स्केल तो ठीक ठाक है ही। सबसे पहली बात नंबर ऑफ वैकेंसीज उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी। जरा देखिए उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी को चालीस हजार होने में या चालीस हजार प्लस होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। इतिहास गवाह है कि वैकेंसी निकालने के बाद फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचने पहुंचते, चाहे वो सीजीएल का हो चाहे वो आपका जीडी का हो, इनका इतिहास गवाह है, कुछ न कुछ परिवर्तन हो जाता है। एक बात, ये परिवर्तन आपके लिए पॉजिटिव भी होता है, ठीक है। चलिए बढ़ता है मतलब। चलिए इसी प्रकार से थोड़ा देखिए आगे बढ़ते हैं। बहुत लंबा नोटिफिकेशन है, पूरा 73 पेज का है। इसमें देखो, ये देखो, ये साफ साफ देखो लिखा गया है, पढ़िएगा। ये the all the vacancies in CAPF, ये सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स का हिस्सा है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आता है और आपको बाकायदे सर्विस देनी पड़ती है। देखिए आगे बढ़ते हैं साथियों। इसके बाद देखिए क्या है, बहुत रिलैक्स होकर के एज लिमिट आप जानते ही हैं, 18 से 23 साल तक के युवा इस फॉर्म को डाल सकते हैं, 18 से 23 साल तक के बच्चे, ठीक है। हाँ, कुछ कैटेगरीज में आप जानते हैं, एस सी एस टी कैटेगरीज में, वुमेन्स कैटेगरीज में, या जो है आपका एक्स सर्विस मैन के कैटेगरीज में, या आपके ओबीसी में, या जो है जो आपके जो है क्या बताओ फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं उनके लिए, सबके लिए थोड़ा सा कुछ छूट भी है, 3 साल से 5 साल तक की छूट है। मेन मुद्दे पे आते हैं, देखिए दो तीन चीज़ें बहुत क्लियरली जान लीजिए। इसमें देखो हाइट का मैटर इसमें होता है, इसमें जो है हाइट का मैटर होता है। अथवा दो तीन बातें मैं आपको और डिस्कस कर दूंगा, देखिएगा ध्यान से। इसमें थोड़ा से हाइट का जो है मैटर करता है, मैं वहीं आ रहा हूँ। हाउ टू अप्लाई हो गया। उसके बाद देखिए क्या है, बहुत बड़ा 73 पन्ने का है तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा देख लीजिए आप लोग भी, पढ़ने में बहुत टाइम लग जाएगा। देखिए एप्लीकेशन फ़ीस पे आई चर्चा कर लेते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस जो आप देख रहे हैं, एप्लीकेशन फ़ीस जो आपकी होती है वो केवल 100 रुपया मात्र है। उसमें से भी सुन लीजिए आप लोग, उसमें भी सुन लीजिए एस सी एस टी, देखिए एस सी एस टी और एक्स सर्विसमैन को इस सौ रुपये से भी मुक्त रखा गया है। इसका मतलब देखिए गवर्नमेंट की स्कीम्स अच्छी होती हैं, काफ़ी फ़ायदेमंद हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए इसके बाद और आगे बढ़िए, जो सबसे इंपॉर्टेंट है टेस्ट जो आपका होगा, ये टेस्ट जो आपका होगा, ये इसमें हाइट जो मैटर करती है बहुत ज़रूरी है, वो मैं कुछ विशेष बताना चाहता हूँ आपको। एक सेकंड ज़रा देख लीजिए इसको, तो हम आगे बढ़ते हैं। एकदम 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 आ जाओ बेटा, आ जाओ। देखो यहाँ क्या क्या आता है देख लो, पहले पहले बात देख लो क्या, देखो वही सेम कंडीशन देख लो है। एग्जामिनेशन में क्या क्या रहेगा देख लीजिए, पढ़ लीजिए एक बार अच्छे से।
General reasoning number of questions 20, marks कितने बताओ 40, जीएस का पार्ट कितना 20, मार्क्स 40, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स ये 40, और ये आपका इंग्लिश लो चाहे हिंदी लो, इसका मतलब क्या बताओ, 13 रीजनल लैंग्वेजेस इसमें चुनेंगे, आप लोगों के लिए हिंदी भी है। अब यहाँ देखिए 20 में बीसों मैथ रीजनिंग सब कुछ पाना है तो सीधे आप जो है अपना चेहरा ऐसे घुमाएँ, एसबीजे की तरफ आए और सीधे आकर के वहाँ 9 सितंबर से एकदम बढ़िया फर्स्ट क्लास का बिल्कुल एकदम ओरिजिनल 9 सितंबर से प्रातः 7 से 11 और शाम को 3 से 7 स्पेशल फोर्सेस जैसे SSC-GD, उत्तर प्रदेश पुलिस और आपका यूपीएसआई, इनको मिला करके एक बहुत अच्छा सा बैच, स्पेशल बैच, फोर्स के लिए बैच हम लोग बना रहे हैं, बहुत शानदार बना रहे हैं। कुछ लड़कों की डिमांड भी अच्छी खासी आ रही है, तो आप वहां आकर के, और एक बात और, इन सब में 30% डिस्काउंट भी चल रहा है फीस का, तो एक बार जुट करके 3-4 महीने में फ़ायदा उठाइए। आइए आगे बढ़ते हैं, नोटिफिकेशन का फ़ायदा उठाएँ। चलिए इसके जस्ट बाद देखिए, मैं विशेष रूप से हाइट पे आना चाहता हूं। देखिए 170 सेंटीमीटर हाइट जेंट्स की होनी चाहिए, लेकिन कुछ स्थान ऐसे हैं जहां हाइट बहुत मैटर नहीं करती है। मैं थोड़ा दिखा दूं वो स्थान कौन से हैं। देखिए थोड़ा आज बेटा जल्दी आ जाओ, लगता है बहुत टाइम ले रहा है। देखो हाँ भाई लंबा है शेड्यूल। हाँ देखिए, ये देखिए, ये देखिए सारा, देखिए ये बहुत जरूरी जानना आपके लिए है। ये देखिए, आप लोग नहीं जानते हैं, जरा समझिएगा। कारगिल अटैक के बाद, ध्यान सुनिएगा, कारगिल अटैक के बाद भारत सरकार ने यह कहने का प्रयास किया कि एक फोर्स एक जिम्मेदारी दी जाए। पहले आवश्यकता अनुसार जो है आप क्या बोलते हैं, जो लोग बॉर्डर पे थे उनको बुला लेते थे। एक बात ध्यान रखिए, बॉर्डर पे जो पोस्टिंग है वो इंडियन आर्मी की नहीं है। बॉर्डर पे फोर्स की बताओ, ये बताओ बीएसएफ की है, सीआईएसएफ आप जानते हैं कहाँ होता है, जितने भी भारत सरकार के इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं, चाहे वो साइंटिफिक हो, चाहे वो आपके बताओ आपका इसरो हो, चाहे बड़े-बड़े मल्टीनेशनल, बड़े-बड़े जो आपके नवरत्न कंपनियां हैं, एयरपोर्ट्स हैं, उनको कौन बताओ, CISF, central industrial security force, केंद्रीय औद्योगिक बल संस्थान होता है। और सीआरपीएफ आप जानते ही हैं, नक्सलवाद और माओइस्ट जो घटनाएं होती हैं उनके लिए सीआरपीएफ। सीमा सुरक्षा बल आप जान लीजिएगा, ये नेपाल और कई जो है एक दो देशों के जो है बॉर्डर पे आते हैं। आईटीबीपी चाइना के लिए स्पेशलिस्ट है। आसाम राइफल आप जानते हैं। एनसीबी जो है, जो नारकोटिक्स होता है, जो बॉर्डर से जो इन्फिल्ट्रेशन ऑफ जो आपका विभिन्न प्रकार के मादक द्रव्य होते हैं उनके लिए। और सबसे एसएसएफ, ये मतलब कहने का मतलब क्या, ये सारा जितना पार्ट है ये आपका सीएपीएफ के अंदर आता है। And this comes under ministry of home affairs, ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर में आता है। तो यहाँ आपको देश के लिए, देश की इंटरनल सिक्योरिटी के लिए काम करने का मौका मिलता है। ये अपने आप में गर्व की बात होती है। दुनिया सो रही होती है लेकिन आप अपनी ड्यूटी को बहुत आराम से दे रहे होते हैं। साथियों चलते हैं, आगे बढ़ते हैं।
मुझे वो हाइट दिखाना है, वो हाइट हाइट हाइट, जल्दी से आ जाओ। हाइट लगता है छिप गई है। आप दिखाना चाहता हूं क्या, कुछ ऐसे स्पेशल एरियाज हैं जैसे जहां लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है, जहां जिसको बोलते हैं क्या बताओ वामपंथवाद, या जहां नक्सलवाद है, वहां जरूरी नहीं कि हाइट 170 ही हो, वहां हाइट क्या बता बोलो 160 भी चला सकते हैं। ऐसे कुछ स्थान होते हैं। चलिए बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है इसको कोई, हाँ इतना जान रखिएगा, एक जेंट्स की हाइट 170 सेंटीमीटर और थोड़ा सा यहाँ पे क्या होता है फिजिकल एफिशिएंसी भी चेक होती है, तो 5 किलोमीटर की रनिंग भी 24 मिनट के अंदर आपको करनी होती है। ये पूरा एक आइडिया है, एंजॉय करिए, पहले फॉर्म डालिए और उसके बाद नौकरियां निकल रही हैं। वहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट में एसएससी एकदम शानदार तरीके से नौकरी को आपकी तरफ भेज रहा है, राइट टाइम पर, बिना किसी लफड़े के, बिना पेपर आउट हुए, बहुत हेल्दी तरीके से हो रहा है। आप सिस्टम का हिस्सा बने, इसका फ़ायदा उठाएं। Best of luck SBJ EDUCATE. अगर आपके लिए कुछ कर सकता है तो बहुत स्वागत है। अगर आपको कुछ चाहिए, किसी प्रकार से हम आपके हेल्प में आ सकते हैं तो हमें बहुत खुशी होगी, क्योंकि आप जो है, मैं जानता हूं कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर में मैं इंटरनल सिक्योरिटी का एक सुविदित पाठक हूं, पढ़ा हुआ हूं, पढ़ाने वाला प्लानिंग मेरी है। मैं जानता हूं आपकी भूमिका कितनी होती है, न जाने कितना आप त्याग कर रहे हैं, न जाने कितनी लोग जवान अपनी वीरगति दे रहे हैं, वो कुर्बान हो जा रहे हैं। ऐसे सभी साथियों को दिल से सैल्यूट। जय हिंद, जय भारत। Thank you.